हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका DRISHTI IAS के news on map world programme में। मैं हूं केवल आपके सामने। इस प्रोग्राम में हम बीते एक सप्ताह में चर्चा में रही प्रमुख जगहों के आधार पर मानचित्र से जुड़े हुए प्रश्न आपके लिए तैयार करते हैं और उस पर चर्चा करते हैं आपके साथ। तो चलिए शुरू करते हैं आज के प्रोग्राम में हमारे पहले प्रश्न से। और पहला प्रश्न होता है हमारा अभ्यास प्रश्न जो हमने पिछले सप्ताह आपसे पूछा था। ब्रिटिश द्वीप समूह के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, प्रधान मध्याह्न रेखा इसके ठीक मध्य से गुजरती है। दूसरा है, यह द्वीप समूह पूर्णतः शीतोष्ण कटिबंध में स्थित है। और तीसरा है, उत्तरी अटलांटिक प्रवाह यहाँ के मौसम को अत्यधिक ठंड से बचाता है। आपको बताना है कि उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है। अब देखते हैं एक दो है या दो है या दो तीन है या केवल तीन है। चलिए सबसे पहले हम आगे बढ़ के देखते हैं कि आखिर ब्रिटिश आइलैंड कहाँ पर है। तो यह जो आप क्षेत्र देख रहे हैं यह पूरा का पूरा ब्रिटिश आइलैंड का क्षेत्र है। इस पर हमने पिछले एपिसोड पर चर्चा भी की थी। अब ब्रिटिश आइलैंड के क्षेत्र को लेकर के पहला स्टेटमेंट देखिए क्या है, प्रधान मध्याह्न रेखा इसके ठीक मध्य से गुजरती है। तो हम देखते हैं प्रधान मध्याह्न रेखा कहाँ पे है। तो देखिए यह जीरो डिग्री देशांतर की जो रेखा है इसी को बोलते हैं प्रधान मध्याह्न रेखा। और यह जब हम आगे बढ़ते जाएंगे तो ब्रिटिश आइलैंड से गुजरते हुए आगे बढ़ जाती है। लेकिन हम यह देखते हैं कि यह जो रेखा आगे बढ़ी है यह ब्रिटिश आइलैंड के बीच से नहीं जा रही है। इसका मतलब यह हुआ कि पहला स्टेटमेंट गलत है। दूसरा स्टेटमेंट देखें तो यह द्वीप समूह पूर्णतः शीतोष्ण कटिबंध में स्थित है। तो पूर्णतः शीतोष्ण कटिबंध का क्या मतलब हुआ? मतलब यह हुआ कि साढ़े तेईस डिग्री से लेके साढ़े छाछठ डिग्री उत्तर की बात करें तो उत्तर में, या दक्षिण की बात करें तो दक्षिण में, यहां पर कौन सा है कटिबंध? शीतोष्ण कटिबंध है। तो अब हमें देखना है साढ़े तेईस से साढ़े छाछठ के बीच में है। तो देखिए यह जो है पचास डिग्री वाली रेखा जा रही है। अब यहां पे ऊपर की है जो अक्षांश रेखा यह साठ वाली है। तो हम देखते हैं कि पचास से साठ के बीच में यह हमें दिखाई देती है। तो यह पूर्णतः शीतोष्ण कटिबंध में स्थित है, ठीक है। लेकिन अब यहां पे एक और बात आती है कि क्या तीसरा स्टेटमेंट सही है? और तीसरा स्टेटमेंट क्या कहता है, एक धारा के बारे में, अटला, उत्तरी अटलांटिक प्रवाह यहाँ के मौसम को अत्यधिक ठंड से बचाता है। तो क्या ऐसा है? चलिए देखते हैं। उत्तरी अटलांटिक, नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट, ये ऐसे जा रहा है, आगे की ओर बढ़ रहा है। अब देखिए यह आपका ब्रिटिश आइलैंड का क्षेत्र है। अब यह उसके बगल से गुजरता है, यह बात तो सही है, लेकिन हमें कैसे पता चलेगा कि स्टेटमेंट में लिखी गई बात कि यहाँ के मौसम को अत्यधिक ठंड से बचाता है, यह बात सही है कि नहीं है। तो देखिए यहां पर जो लाल रंग से आपको रेख जलधाराएं दिख रही हैं वो सारी की सारी जितनी भी लाल हैं वो गर्म जलधाराएं, और जितनी नीली दिख रही हैं वो ठंडी जलधाराएं हैं। जलधाराएं इससे ज्यादा हैं। यहां पर हमने कुछ प्रमुख जलधाराओं को दिखाया है। तो देखिए जो यहां से यह जलधारा शुरू होती है, यह उत्तर की तरफ जो बढ़ेगी, अब आगे जाएगी यह कहां पर, गल्फ स्ट्रीम में, और गल्फ स्ट्रीम से आगे जाएगी नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट में। तो उत्तर विषुवतीय जलधारा हो गई। अब यह आगे बढ़ के गल्फ स्ट्रीम, फिर नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट में। तो यह सारी की सारी गर्म जलधाराएं हैं, और जब यहां पर यह पहुंचती है तो यह क्षेत्र जो है इसकी वजह से गर्म होता है। जैसे कि आप मान लीजिए कि किसी खास क्षेत्र में अगर आपका घर है और उसके पास में कोई झील है जो कि बहुत गर्म है, तो घर के पास के क्षेत्र में भी उसका प्रभाव पड़ेगा, वह घर के आसपास का क्षेत्र, वह घर भी थोड़ा सा गर्म रहेगा। उसी तरह से पूरा का पूरा क्षेत्र भी गर्म रहता है इसकी वजह से। बाकी जगह पर देखिए, अगर हम इसी अक्षांश पे देखें तो यह जो क्षेत्र है उत्तरी अमेरिका का, कनाडा का क्षेत्र है, आप देखिए कि एकदम वीरान पड़ा हुआ है, यहाँ पर कोई नहीं है, क्योंकि यहाँ पर लेब्राडोर जलधारा है और देखिए कि इसकी वजह से यहाँ पर ठंड बनी रहती है हमेशा और वीरान रहता है, रहने लायक नहीं रहता। यही आप देख लीजिए तो एशिया के क्षेत्र में भी आपको यही चीज़ दिखाई देती है कि वह क्षेत्र जो है रहने के लिहाज से ठीक नहीं दिखाई देता है, जबकि यहाँ पर अटलांट नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट की वजह से ऐसा मुमकिन हो पाया। तो देखिए जो तीन शब्द हैं, एक शब्द होता है चैनल, एक शब्द होता है ड्रिफ्ट और एक शब्द होता है करंट। एक होता है ड्रिफ्ट और एक शब्द होता है स्ट्रीम। सॉरी, तो करंट, ड्रिफ्ट और स्ट्रीम में जो नॉर्मल जलधारा अगर चलेगी नॉर्मल स्पीड में तो उसको हम बोलेंगे करंट। स्ट्रीम में क्या होगा, जलधारा की गति बहुत तेज होगी, लेकिन ड्रिफ्ट जो ऐसा होता है उसमें जलधारा की गति उतनी तेज नहीं होती है। तो यहां पर आप देख रहे हैं कौन सा है, नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट। यह परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण इस तरह से था कि आपको पता रहे गति के लिहाज से इनमें थोड़ा थोड़ा सा अंतर होता है, लेकिन यहां पर कौन प्रभावित कर रहा है, नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट। तो इस हिसाब से देखा जाए तो हमारे पास दो स्टेटमेंट सही आए हैं, तो हमारा सही उत्तर क्या होगा, सी, यानी कि दो और तीन। अब देखिए हमारे आज के पहले सवाल पे, पहला सवाल क्या है, यूरोपीय संघ और संयुक्त राज्य अमेरिका के प्रतिनिधियों ने कोसोवो और सर्बिया से आग्रह किया है कि वे उनके बढ़ते तनाव को कम कर लें। तो इसी से जुड़ा हुआ सवाल है, पहला देखिए स्टेटमेंट है, सर्बिया बाल्कन प्रायद्वीप के क्षेत्र में स्थित एक देश है, और दूसरा है रोमानिया, इटली और हंगरी इसके पड़ोसी देश हैं। आपको बताना है कौन से कथन इसमें सही है, केवल एक है, या तो दो है, या तो एक और दो दोनों है, या तो ना तो एक है ना तो दो है। तो हम देखते हैं कि नक्शे पर आखिर ये सारे के सारे क्षेत्र कहां पर हैं।
तो सबसे पहले हमको सर्बिया बाल्कन प्रायद्वीप को अगर जानना है तो आप देखिए नक्शे पर यह जितना क्षेत्र आपको स्क्वायर शेप में दिख रहा है उसको हम थोड़ा सा पास से जानते हैं। तो बाल्कन प्रायद्वीप की बात करें तो तीन प्रमुख जलधाराओं से घिरा हुआ दिखेगा। यह जो क्षेत्र है यह बाल्कन प्रायद्वीप का क्षेत्र है, लेकिन कौन से है? एक है एड्रियाटिक सी है और एक एजियन सी है और एक तरफ आपको देखेंगे तो ब्लैक सी है। इन तीनों के बीच का यह जो क्षेत्र है यह बाल्कन प्रायद्वीप है और इसी पे बाल्कन प्रायद्वीप में ही आप देखिए तो सर्बिया बाल्कन प्रायद्वीप के क्षेत्र में है कि नहीं है, सबसे पहले हम यह देख लेते हैं। तो देखिए आपको सर्बिया यह दिख गया, यह सर्बिया है, तो यह जो है बाल्कन प्रायद्वीप क्षेत्र में स्थित है। अब दूसरा स्टेटमेंट देखिए, रोमानिया, इटली और हंगरी इसके पड़ोसी देश हैं। तो हमें सर्बिया को देखना होगा, सर्बिया के पड़ोस में रोमानिया, इटली और तीसरा कौन सा है, हंगरी। तो सर्बिया को हम थोड़ा सा और पास में देखते हैं उसके पड़ोसी देश कौन कौन से हैं। तो हमें रोमानिया तो दिखता है, हंगरी भी दिखता है, क्रोएशिया दिखता है, बोस्निया दिखता है, मोंटेनिग्रो दिखता है, अल्बानिया दिखता है, मैसेडोनिया दिखता है, बुल्गारिया दिखता है, लेकिन इटली हमें नहीं दिख रहा है। इटली क्यों नहीं दिख रहा? क्योंकि इटली बाल्कन प्रायद्वीप में है ही नहीं। इटली इटालियन पेनिनसुला में है और यह वो क्षेत्र है, आप देखिए इटली स्वयं, यह क्षेत्र भी उसमें शामिल है, इटली स्वयं प्रायद्वीपीय क्षेत्र है, इटालियन जो पेनिनसुला है। अब इसमें अगर यह आता है तो बाल्कन पेनिनसुला में, बाल्कन प्रायद्वीप में तो होने का स्वभाव ही नहीं होता। तो हमारा दूसरा स्टेटमेंट जो हो गया वह हो गया गलत। पहला स्टेटमेंट हमारा सही है, तो केवल एक कथन इसमें सही है। अब आगे देखिए, अगला सवाल देखते हैं। निम्नलिखित जल राशियों की अवस्था पर विचार कीजिए। यह सवाल क्यों महत्वपूर्ण है? क्योंकि अभी हाल ही में जो दक्षिण चीन सागर है वहां पे चीन और फिलीपींस के जो जहाज थे, जलयान आपस में टकरा गए, जिसकी वजह से उन्होंने एक दूसरे को दोषी ठहराया है। इसी वजह से बात आगे बढ़ी। तो अब एक सवाल बनता है, सवाल यही है कि तीन जगह देखिए, एक है फिलीपींस सागर, एक है पूर्वी चीन सागर और एक है टोकिन की खाड़ी। आपको बताना है कि उपयुक्त में से कितनी चीनी मुख्य भूमि और फिलीपींस द्वीप समूह दोनों को स्पर्श करती हैं। यह महत्वपूर्ण है, देखिए दोनों को स्पर्श करती हैं कि नहीं तभी माना जाएगा, किसी एक को स्पर्श करती है तो गलत होगा। तो चीनी मुख्य भूमि और फिलीपींस द्वीप समूह में, अब चलिए देखते हैं एक एक करके। फिलीपींस सागर को से देखते हैं। अब यहां पर आप देखिए फिलीपींस सागर, फिलीपींस सी दिख रहा है और यहां पर आपको साउथ चाइना सी दिख रहा है, यहां पर ईस्ट चाइना सी दिख रहा है। और स्टेटमेंट में क्या बात कही गई है? ईस्ट चाइना सी की बात कही गई है और फिलीपींस की। देखिए पूर्वी चीन सागर और फिलीपींस सागर। अब आप देखिए अगर मुख्य भूमि की बात करें तो चाइना की मुख्य भूमि तो यह है, यह उसका किनारा है मुख्य भूमि का। और यहां पे आप अगर देखते हैं चाइना की मुख्य भूमि का किनारा तो ईस्ट चाइना सी से तो लगा हुआ दिखता है, लेकिन आप देखें यहां पे एक क्षेत्र है जापान, और जापान के लिए ही रियूकू नाम के आइलैंड्स हैं, ये जापान के आइलैंड्स हैं, ये सारे के सारे आप देखें तो ये जो रियूकू आइलैंड्स है एक तरह से सीमा बनाते हैं, ईस्ट चाइना सी और फिलीपींस सी के बीच में सीमा बनाते हैं जापान के आइलैंड्स रियूकू आइलैंड्स। अब ये जो आइलैंड सीमा बनाते हैं इससे यह बात तय हो जाती है कि जो ईस्ट चाइना सी है वह फिलीपींस से नहीं लगा है और ना तो फिलीपींस सी चाइना से लगा है। अब एक और बचता है, कौन सा बचता है? टोंकिन की खाड़ी। तो टोंकिन की खाड़ी आप देखिए कहां पे है, गल्फ ऑफ टोंकिन यहां पर है। और यह क्षेत्र आप देखें तो यह क्षेत्र जो है चाइना से लगा हुआ तो दिख रहा है और दूसरी तरफ यहां पर वियतनाम से लगा हुआ है, लेकिन फिलीपींस जो ये क्षेत्र है इनसे लगा हुआ नहीं दिख रहा है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि यहां पर इन तीनों में से कोई भी जलराशि ऐसी नहीं है जो इन दोनों को ही स्पर्श करती है। तो हमारा सही उत्तर क्या होगा? डी होगा। अब चलिए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा देश जाम्बिया का पड़ोसी नहीं है? अब यह अपने आप में महत्वपूर्ण सवाल इसलिए हो जाता है क्योंकि भारतीय रक्षा सचिव ने जाम्बिया के साथ रक्षा मंत्रालय के स्थायी सचिव की एक बैठक की थी। अब जो भी देश चर्चा में आता है तो आपको जरूरी हो जाता है कि एक बार आप देखें कि विश्व के मानचित्र पर वह देश कहां पर है। तो इसी से जुड़ा हुआ प्रश्न है कि कौन सा जाम्बिया का पड़ोसी नहीं है? तो अंगोला, नामीबिया और जिम्बाब्वे या उपयुक्त सभी पड़ोसी हैं, यह भी हो सकता है। तो चलिए देख लेते हैं। पहले देखते हैं जाम्बिया कहां पे है। तो जाम्बिया जो है अफ्रीका में है, या जो अफ्रीका में दक्षिण का क्षेत्र है, यहीं पे ये सारे देश, जितने भी चारों देशों के नाम हैं वो यहीं पे हैं जितने हमारे प्रश्न में मौजूद थे। तो देखिए ये है जाम्बिया। अब तीन देशों के नाम हमने विकल्प में देखे, अंगोला, नामीबिया और जिम्बाब्वे। यह है अंगोला, यह है नामीबिया और यह है जिम्बाब्वे। तो अंगोला साफ साफ दिखता है, जिम्बाब्वे के साथ बनाता है सीमा। जिम्बाब्वे और जाम्बिया का भी दिखता है और जाम्बिया और अंगोला का भी। तो मतलब जाम्बिया अंगोला और जिम्बाब्वे से तो बना रहा है, नामीबिया से बना रहा है कि नहीं? देखिए नामीबिया का देखिए यह जो येलो कलर का क्षेत्र है आगे बढ़ते हुए यहां तक आ रहा है और यहां पर आप देखेंगे तो यह जाम्बिया से मिलता हुआ दिख रहा है। अब यह नक्शा नामीबिया का जिस तरह से यह देखिए आगे यहां तक का क्षेत्र दिखाई दे रहा है, यह महत्वपूर्ण हो जाता है। उस तरह के देश जो कुछ अलग तरह से, जैसे कि यह नामीबिया अलग तरह से निकला हुआ दिख रहा है आपको, जब भी कोई देश इस तरह से कुछ अलग नक्शा लेकर अपना आता है तो उससे यह पता चलता है कि वह परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। कुछ अलग तरह से जो दिख रहा है, जो कहीं अलग से आगे बढ़ता हुआ दिख रहा है, तो देखिए यह किस तरह से आगे बढ़ता हुआ दिख रहा है। यहाँ पर यह आगे बढ़ के जाम्बिया से पहुंच गया। लेकिन अगर मान लीजिए कि अंगोला और बोत्सवाना आपस में जुड़ गए होते तो ऐसा नहीं होता, लेकिन बीच में इसने अपनी जगह बना ली है। अंगोला और बोत्सवाना को यह मिलने नहीं दे रहा है। अब यहां पर एक बात समझ में आती है कि जाम्बिया के तो ये पड़ोसी देश हैं, तो हमारा सही उत्तर क्या होगा? सही उत्तर होगा डी, उपयुक्त सभी पड़ोसी देश हैं। लेकिन जाम्बिया के हैं कितने पड़ोसी देश? तो कुल आठ पड़ोसी देश हैं। आप चाहें तो नक्शे में देख सकते हैं। वैसे एक बार मैं आपको दिखा भी देता हूं, अंगोला है, नामीबिया है, बोत्सवाना आपको एक बार के लगेगा है कि नहीं है, तो यह क्लियर कर देता हूं कि बोत्सवाना जो है बिल्कुल है, एक नदी है, उस नदी के बीच में पुल है इन दोनों देशों के बीच का, और आधिकारिक रूप से यह माना जाता है कि इन दोनों की सीमा आपस में साझा होती है। उसके अलावा जिम्बाब्वे है, उसके अलावा आप देखेंगे तो मोजाम्बिक है, तंजानिया है, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो है। तो इसके डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो के तो पड़ोसी देश और ज़्यादा हैं, इसके आठ ही हैं। अब चलिए आगे देखते हैं। भारत ने वीना कन्वेंशन के अनुसार कनाडा के साथ आपसी कूटनीति के संबंधों में समानता की मांग दोहराई है। देखिए अभी वीना जो कन्वेंशन है 1961 का कन्वेंशन है, और यह जो कन्वेंशन है यह कन्वेंशन है दो देशों के बीच के राजनयिक संबंधों का। तो उन संबंधों को अभी क्यों उठाया जा रहा है, इस कन्वेंशन को क्यों उठाया जा रहा है? क्योंकि कनाडा और भारत के संबंधों में कुछ इस प्रकार की बातें आई हैं, कुछ ऐसी चीज़ें आई हैं कि जो कनाडा के डिप्लोमेट थे उन्हें भारत ने वापस भेज दिया, बहुत सारी बातें हुई इसी दौरान। इसी में यह सवाल उठता है कि निम्नलिखित में से शहरों का कौन सा समूह स्विट्जरलैंड से संबंधित है। तो यह क्यों ऐसा है? क्योंकि हमें जानना पड़ेगा। यहाँ पर देखिए जितने ये नाम हैं ये कहाँ कहाँ पे हैं, हमें जब तक नहीं पता होंगे हमें पता नहीं चलेगा कि सही जवाब क्या है। तो देखिए कितने नाम हैं, बेसल, बेलफास्ट, ज्यूरिक, इसके अलावा कौन सा है, जिनेवा और फ्रैंकफर्ट। ये कुल मिला के पांच ऐसे नाम हैं इस पूरे पांचों विकल्पों, चारों विकल्पों में से, जिसमें हमें देखना है कि कौन सा ऐसा है जो स्विट्जरलैंड से संबंधित है। चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं तो बेलफास्ट, बेलफास्ट हमें कहां मिल गया? बेलफास्ट हमें मिल गया नॉर्दर्न आयरलैंड में मिल गया। तो नॉर्दर्न आयरलैंड में बेलफास्ट है, तो इसका मतलब यह स्विट्जरलैंड में नहीं है। उसके बाद देखिए फ्रैंकफर्ट, फ्रैंकफर्ट की संधि आपको पता है, बहुत इतिहास अगर आपने पढ़ा होगा तो वह महत्वपूर्ण स्थान है, जर्मनी में है, यह भी स्विट्जरलैंड में नहीं है। और यह जो बेलफास्ट है, जब आयरलैंड की स्वतंत्रता की लड़ाई की मांग चल रही थी तो यह वहां पर एक प्रमुख क्षेत्र के रूप में उभरा था, क्रांति के क्षेत्र में वहां के आज़ादी की मांग उठाने वाले क्षेत्रों में से एक था। अब चलिए हम देख लेते हैं स्विट्जरलैंड के जो प्रमुख क्षेत्र हैं वह कौन-कौन से हैं। तो हमने जो तीन नाम देखे थे, ज्यूरिख जो हमारे विकल्प में मौजूद था, ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है, बेसल स्विट्जरलैंड में है, उसके अलावा अब तीसरा कौन सा एक बचता है, तीसरा बचता है हमारा जिनेवा। तो जिनेवा भी हमारा स्विट्जरलैंड में है। तो ये तीनों के तीनों बेसल, ज्यूरिख और जिनेवा जहां पर होंगे वो हमारा सही उत्तर होगा। बेसल, जिनेवा और ज्यूरिख, यानी कि सही उत्तर हो गया हमारा सी। ये तीनों स्विट्जरलैंड में है। और इसके अलावा कुछ और महत्वपूर्ण स्थान है, जैसे कि दावोस अभी चर्चा में था, तो यह भी महत्वपूर्ण स्थान है, स्विट्जरलैंड में है।
अब इसकी राजधानी भी यहाँ पे दी है बर्न, वह भी पता होना चाहिए। चलिए आगे देखते हैं, अगला सवाल है, अफगानिस्तान में जो भूकंप आया है उसकी वजह से यह काफी चर्चा में है, तो आइए इस पर देखते हैं क्या सवाल है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अफगानिस्तान यूरेशियाई प्लेट पर स्थित है, पहला स्टेटमेंट। दूसरा है, दक्षिणी अफगानिस्तान में अरब और भारतीय प्लेट आपस में मिलती हैं और ये दोनों प्लेटें यूरेशियाई प्लेट के नीचे आ जाती हैं। तो देखते हैं इसमें से कौन से कथन सही है या कौन से नहीं है। तो अफगानिस्तान यूरेशियाई प्लेट पर है कि नहीं है, पहले अवस्थिति देख लेते हैं। अफगानिस्तान है कहाँ पे? अरब सागर के उत्तर में है। पहले अवस्थिति हमें इस तरह से जाननी चाहिए कि हमारे दिमाग में रहे कि वह क्षेत्र कहाँ पर है। हमें यह तो पता है कि भारत के उत्तर पश्चिम में है और अरब सागर के उत्तर में है, यह बात क्लियर हो गई, हमें उसकी अवस्थिति का अंदाजा हो गया। यह है अफगानिस्तान का क्षेत्र। अब देखते हैं जो पहला स्टेटमेंट है कि यूरेशिया प्लेट में है कि नहीं है। तो यह जो लाल रंग से आप क्षेत्र देख रहे हैं, ये लाल रंग वाला क्षेत्र जो है यूरेशिया प्लेट का है। तो पहला स्टेटमेंट तो हमारा सही है। दूसरा स्टेटमेंट देखिए क्या कहता है। दूसरा स्टेटमेंट कहता है कि दक्षिणी अफगानिस्तान में अरब और भारतीय प्लेट आपस में मिलती हैं और ये दोनों प्लेटें यूरेशियाई प्लेट के नीचे आ जाती हैं। तो अरब और भारतीय प्लेटें देखते हैं, फिर हमें पता चलेगा यूरेशियाई प्लेट के नीचे आती कि नहीं। तो देखिए ये अरेबियन प्लेट है और ये आपका इंडियन प्लेट है। जो यह दक्षिण का क्षेत्र है अफगानिस्तान का, एकदम से देखिए कोई स्पेसिफिक बाउंड्री नहीं होती है, लेकिन आसपास के क्षेत्र को हम उस बाउंड्री से इंक्लूड करके मान के चल सकते हैं इस मामले में। तो ऐसे में मुख्य रूप से थोड़ा और इसको गहराई से अगर हम जानें तो ये प्लेट को लेकर के एक और करीबी फोटो देखने को मिलेगी। यह आपका अरेबियन प्लेट है और यह आपका इंडियन प्लेट है, और यहाँ पे देखिए जहां पे यह स्टार बना हुआ है यह आपका अफगानिस्तान का क्षेत्र है। तो यह स्टेटमेंट दूसरा वाला भी देखा जाए तो सही है कि अफगानिस्तान में अरब और भारतीय प्लेटें आपस में मिलती हैं और यही दोनों प्लेटें जब यूरेशियाई प्लेट के नीचे आ जाती हैं तो भूकंप की स्थिति बनती है, वहां पे भूकंप वगैरह भी आते रहते हैं ऐसी स्थिति में। तो आपको पता होना चाहिए कि दूसरा स्टेटमेंट भी अगर सही है और पहला भी सही है तो सही उत्तर क्या होगा, सी होगा। अब इसी में थोड़ा सा एक और महत्वपूर्ण बात जान लीजिए। यह जो आप क्षेत्र देख रहे हैं यह ऐसा क्षेत्र है यूरेशियाई प्लेट में दरार का क्षेत्र है। अब यूरेशियाई प्लेट में यह जो दरार का क्षेत्र है इसकी वजह से यहां पर अपसारी प्लेट सीमांत बनता जा रहा है, मतलब कि दरार हुई है और उसके बाद वो दोनों एक दूसरे से अलग नहीं जा रहे हैं, वो एक दूसरे के और पास आ रहे हैं, तो इसी को अपसारी प्लेट सीमांत कहते हैं। तो यह बनता जा रहा है अपसारी प्लेट सीमांत, इसकी वजह से अफगानिस्तान का क्षेत्र कुछ यहां पर है और यहां पर इसी वजह से भूकंप की घटनाएं देखने को मिलती हैं।
अब चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, हाल ही में ऑस्ट्रेलिया में हुए एक जनमत संग्रह में देशज लोगों को संविधान में मान्यता देने संबंधी प्रस्ताव को खारिज कर दिया गया है। इसी वजह से यह सवाल आता है कि निम्नलिखित भू आकृतियों पर विचार कीजिए। किम्बरले का पठार, केप यॉर्क प्रायद्वीप, ग्रेट डिवाइडिंग रेंज, विक्टोरिया मरुस्थल, मर्रे डार्लिंग बेसिन और सिम्पसन रेगिस्तान। आपको बताना है इनमें से कितने स्थान ऐसे हैं जो ऑस्ट्रेलिया में ही हैं। क्या दो हैं या तीन हैं या पाँच हैं या सभी के सभी जितने छह नाम हैं वो सारे के सारे हैं। चलिए नक्शे पर देखते हैं। नक्शे पर देखिए किम्बरले प्लाटेयू है, ग्रेट विक्टोरिया डिजर्ट है, सिम्पसन है, केप यॉर्क पेनिनसुला है, उसके अलावा ग्रेट डिवाइडिंग रेंज है। तो हमने देखा Cape York Peninsula, Kimberley, Great Victoria Desert और इसके अलावा सिम्पसन डेजर्ट और उसके ग्रेट डिवाइडिंग रेंज, और उसके अलावा एक और स्थान बचता है। कौन सा स्थान है? मर्रे डार्लिंग नदी बेसिन। तो मर्रे डार्लिंग नदी बेसिन देखिए, यह मर्रे है और यह डार्लिंग नदी बेसिन है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि सारे के सारे छह के छह यहाँ पर मौजूद हैं। इसका मतलब हमारा उत्तर क्या है? हमारा उत्तर है यहाँ पे डी, यानी कि सभी छह। अब यहाँ पर एक स्थान है सिम्पसन डेजर्ट। इसके बारे में खास बात यह है कि यह समुद्र तल से भी 9 मीटर नीचे है, काफी नीचे है। समुद्र तल से 9 मीटर नीचे का मतलब हो गया कि पानी वहाँ भर दिया जाए तो हमेशा भरा ही रहेगा। इसके अलावा किम्बरले है, यहाँ पे आपको पता है यहाँ पर डायमंड मिल जाएगा हमें। उसके अलावा जो यह मर्रे और डार्लिंग नदी बेसिन है, इसके बारे में मुख्य बात यह है कि इस नदी बेसिन क्षेत्र में जो ऑस्ट्रेलिया की खेती होती है, कृषि उत्पाद होता है, सबसे ज्यादा कृषि उत्पाद यहीं पे होता है, उत्पादन यहीं पे होता है, क्योंकि यही मर्रे और डार्लिंग नदी की वजह से इस नदी क्षेत्र में मिट्टी जो है आसपास की उपजाऊ हो जाती है। चलिए अगला सवाल देखते हैं। लाओस पीडीआर 2023 में बांग्लादेश के बाद लिम्फेटिक फाइलेरियासिस का फाइलेरियासिस का उन्मूलन करने वाला दूसरा देश बन गया। इस वजह से यह सवाल चर्चा में है, तो आपको बताना है कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है। लाओस दक्षिण पूर्व एशिया के स्वर्णिम त्रिभुज क्षेत्र में शामिल है। दूसरा है मेकोंग नदी स्वर्णिम चतुर्भुज क्षेत्र से गुजरती है। तो यहाँ पे एक चीज सुधार लीजिए, यह चतुर्भुज नहीं है, यह भी त्रिभुज है। अब देखिए मेकोंग नदी स्वर्णिम त्रिभुज क्षेत्र से गुजरती है और लाओस दक्षिण पूर्व एशिया के स्वर्णिम त्रिभुज क्षेत्र में शामिल है कि नहीं है। स्वर्णिम त्रिभुज है क्या? दुनिया में जहाँ पर अफीम उत्पादन बहुत ज्यादा होता है उससे संबंधित दो प्रमुख ऐसे क्षेत्र हैं, एक है स्वर्णिम त्रिभुज है और एक है गोल्डन क्रिसेंट। गोल्डन क्रिसेंट में अफगानिस्तान है, ईरान है और पाकिस्तान का क्षेत्र है। और यह जो क्षेत्र बता रहा हूं आपको कौन सा, गोल्डन ट्रायंगल, स्वर्णिम त्रिभुज, यह कौन सा है चलिए देख लीजिए। म्यांमार, लाओस और थाईलैंड, ये तीनों को मिला के, म्यांमार, लाओस और थाईलैंड को मिला के गोल्डन ट्रायंगल बनता है। मतलब कौन से देश हो गए? म्यांमार, लाओस और थाईलैंड। अब देखिए क्या इसमें नाम दिया था, लाओस। तो लाओस गोल्डन ट्रायंगल में बिल्कुल है। अब हमें हमें यह देखना है मेकोंग नदी है कि नहीं, तो मेकोंग नदी को चलिए देखते हैं। मेकोंग नदी हमें इसमें देखने को मिलेगी यहां से, इस नक्शे पर तिब्बत से निकल के, यानी कि चीन से निकल के मेकोंग नदी आगे बढ़ते हुए आएगी और उसके बाद गोल्डन ट्रायंगल में यह आ जाएगी। यह गोल्डन ट्रायंगल में देखिए आ गई है और गोल्डन ट्रायंगल में आ गई है, इसका मतलब कि गोल्डन ट्रायंगल में मेकोंग नदी का प्रवाह है। तो हमारा जो जवाब होगा वह होगा कि दोनों के दोनों कथन सही हैं। तो सही उत्तर क्या हो गया हमारा? सी हो गया। चलिए आगे अगला सवाल देखते हैं। चीन के महत्वाकांक्षी बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, इसके 10 साल पूरे हो चुके हैं, इसी वजह से यह चर्चा में है। तो देखिए चीन के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के संदर्भ में देखना है कौन से कथन सही है। तो पहला कथन है यह एक मल्टी मॉडल कनेक्टिविटी परियोजना है। दूसरा है इस परियोजना में ऑस्ट्रेलिया और अन्य सभी महाद्वीपों के देश शामिल हैं। और तीसरा है हाल ही में भारत ने भी इसके लिए चीन के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है। तो चलिए देखते हैं कि कितने इसमें सही हैं कितने नहीं हैं। तो इसको मैं बता दूं, जो मल्टी मॉडल कनेक्टिविटी परियोजना है तो बिल्कुल आपने पढ़ा भी होगा कि यह मल्टी मॉडल कनेक्टिविटी परियोजना है, विभिन्न क्षेत्रों से अलग अलग देशों से कनेक्टिविटी बढ़ाने का प्रयास किया जा रहा है पूरी दुनिया भर में। तो अब इसमें हमें यह देखना है कि ऑस्ट्रेलिया और अन्य सभी महाद्वीपों के देश इसमें शामिल हैं कि नहीं, मतलब पूरा का पूरा महाद्वीप नहीं लेकिन उसके देश शामिल हैं कि नहीं। तो मुख्य रूप से देखिए ये हमें दिखता है, लेकिन इसको हम और गहराई से देखें तो चीन कहाँ कहाँ से अपना रास्ता बनाते हुए अलग अलग, मुख्य रूप से यूरेशिया और अफ्रीका यहाँ पे दिखाई दे रहा है। लेकिन अभी इसका विस्तार आप देखिए कहाँ तक है। 2022 का एक विस्तार आपको देखेंगे तो जितना भी आपको ब्लू कलर दिख रहा है हर महाद्वीप में, यहाँ पे ये देखिए ब्लू कलर आपको दिख रहा है, इसके अलावा यहाँ ब्लू कलर दिख रहा है, अफ्रीका में ब्लू, यूरेश, यूरोप में, एशिया में, ये सारे के सारे कहाँ ये साइन कर चुके हैं बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के लिए। उसके अलावा जो ग्रीन कलर है साइन नहीं किया है, लेकिन यहाँ पर भी निवेश हो चुका है। यहाँ मैक्सिको में देखिए दिख रहा है निवेश हो चुका है, तो कहीं ना कहीं से जुड़े हुए हैं बीआरआई से। लेकिन भारत को देखिए, भारत इसमें नहीं जुड़ा है। तो हमारा एक जो स्टेटमेंट था भारत वाला, तो वह गलत हो गया कि भारत ने अभी तक ना कोई समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर नहीं किया है। तो यह 2022 के अभी 23 की स्थिति में भी यह यही स्थिति है, ग्रे कलर की है। और ऑस्ट्रेलिया जो है, ऑस्ट्रेलिया भी इसमें नहीं जुड़ा हुआ है। तो हमारा जो स्टेटमेंट था देखिए दूसरा, कि ऑस्ट्रेलिया और अन्य सभी महाद्वीपों के देश शामिल हैं, तो बाकी सभी महाद्वीपों के कोई ना कोई देश तो हमें दिखाई दे रहा था, लेकिन ऑस्ट्रेलिया का हमें नहीं दिखाई दे रहा था। ऑस्ट्रेलिया देखिए इसमें हमें ग्रे कलर से साफ साफ दिखाई देता है, भारत भी नहीं दिखाई दे रहा है। उसके अलावा आप ऊपर उधर उत्तरी अमेरिका में देखिए, वहां भी ग्रे बना हुआ है। अब लेकिन यहां पर जो अगला स्टेटमेंट जो था तीसरा वाला कि चीन के साथ समझौता हुआ, तो ये भी नहीं हुआ है। तो हमारा जो स्टेटमेंट है सिर्फ एक ही कथन सही है, यानी कि ए हमारा सही उत्तर होगा। अब चलिए आगे देखते हैं।
मार्शल द्वीप समूह के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। मार्शल द्वीप समूह के संदर्भ में तीन कथन है। यह मध्य प्रशांत महासागर में अवस्थित एक द्वीपीय देश है। दूसरा है रतक समूह और रौलिक समूह के द्वीप इससे संबंधित हैं। और तीसरा है माइक्रोनेशिया और किरबाती इसके समुद्री पड़ोसी देश हैं। हमें यह देखना है क्या इनमें से कोई भी कथन एक, दो या दो, तीन कितने सही हैं, अभी पता चल जाएगा। चलिए नक्शे पर देखते हैं। नॉर्थ पैसिफिक सी आप देख रहे हैं, यहाँ लिखा हुआ है, मतलब इसी पे है। मार्शल आइलैंड, मार्शल द्वीप समूह, ये सारे छोटे छोटे डॉट्स जो सारे के सारे दिख रहे हैं, ये मार्शल आइलैंड्स हैं। अब इसके बारे में पहला स्टेटमेंट है कि मध्य प्रशांत महासागर में अवस्थित है। अब प्रशांत महासागर का जो मध्य हम किसे मानेंगे, एक तो साउथ पैसिफिक ओशियन है, एक नॉर्थ पैसिफिक ओशियन है, जो बीच का क्षेत्र होगा, यानी कि जो जीरो डिग्री आप देखते हैं इक्वेटर का क्षेत्र है, यह इक्वेटर के आसपास जब यह होगा तो माना जाएगा। तो देखिए नॉर्थ में भी यह जो है इक्वेटर के पास में है, दक्षिण में तो नहीं है लेकिन इक्वेटर के पास में है, तो हम लगभग मान सकते हैं कि यह हमारा स्टेटमेंट सही है। उसके बाद देखिए रतक समूह और रालिक समूह के द्वीप इससे संबंधित है। चलिए देखिए यहां पे आप देखेंगे रोतक है, या इसी को हम बोलते हैं रतक, रोतक या रतक, और दूसरा देखिए रालिक। तो दरअसल ये द्वीप समूह है, इसको आप देखिए तो यहां पर आप द्वीप समूह देखिए दो लाइन में दिखेंगे, पैरेलल लाइन में, यही है। तो दरअसल अपनी एक अलग भाषा है, एक खास भाषा में जो रतक होता है, रतक का मतलब होता है पूर्वी और इसका मतलब होता है पश्चिमी। तो इस तरह से उसका अपना एक मतलब है। अब देखिए यह स्टेटमेंट तो सही हो गया, दूसरा वाला सही है, पहला वाला जो है वह भी सही है। अब तीसरा वाला सही कि नहीं, माइक्रोनेशिया और किरबाती इसके समुद्री पड़ोसी देश हैं कि नहीं है। समुद्री पड़ोसी देश होने का मतलब यह हुआ कि स्थल सीमा आपस में टच भले ना करती हो लेकिन समुद्र में बहुत पास में हो, यानी कि जो ई ई जेड है, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है, उसमें अगर दोनों के क्षेत्र आते हैं, दोनों के एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन आपस में टच करते हैं तो माना जाएगा कि वह पड़ोसी ही है। तो देखिए जो दो नाम थे, एक तो किरबाती था और दूसरा क्या है माइक्रोनेशिया, यह भी आपको दिख गया। तो इसका मतलब क्या हुआ कि हमारा जवाब जो स्टेटमेंट तीन है उसका भी सही है। तो अब हमारा जवाब क्या होगा कि तीनों के तीनों कथन इसमें सही है, उपयुक्त सही, इसका सही उत्तर होगा। अब चलिए अगला सवाल देखते हैं। ओजोन नदी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इस नदी का अधिकांश प्रवाह दक्षिणी गोलार्ध में है, इस नदी का मुहाना भूमध्य रेखा के निकट है, और तीसरा है यह समुद्र में जल निकास के आधार पर विश्व की सबसे बड़ी नदी है। देखिए अभी जो अमेजन नदी है उसके बारे में यह कहा गया कि इसमें पानी की कमी होती जा रही है, सूखे की समस्या आने वाली है। जो नदी दुनिया का सबसे ज्यादा, मतलब कि सबसे ज्यादा पानी महासागर में लेकर अगर कोई नदी जाती है, यानी कि इसका जो तीसरा स्टेटमेंट है वो यहीं से बता देता हूं कि जल निकास, वाटर डिस्चार्ज जो उसका होता है, डिलीवर करती है समुद्र में सबसे ज्यादा बीस प्रतिशत, पूरी दुनिया के सभी नदियों के द्वारा अगर सौ प्रतिशत पानी का वाटर डिस्चार्ज महासागर में होता है तो उसका बीस प्रतिशत अकेले इस नदी के माध्यम से होता है। इस वजह से तीसरा स्टेटमेंट तो हमारा सही है। पहला और दूसरा देख लेते हैं, दक्षिणी गोलार्ध में होता है कि नहीं होता और इसका मुहाना भूमध्य रेखा के पास है कि नहीं है। चलिए देखिए, पेरू में देखिए वह नदी बनती है, एक नदी है मेरानन और एक है उकियाली। मेरानन और उकियाली नदी जब आगे जाके मिलती है तो अमेजन नदी बनती है, और यह अमेजन नदी देखिए आगे बढ़ते हुए आपको मिलेगी, आगे बढ़ते हुए जाएगी और यहां पर जाके इसका माउथ है। अब यहां पे मुहाना हमने देखा जो, उसके पहले इसका जो पूरा का पूरा प्रवाह देखिए कहां पे था। इक्वेटर देखिए हमारा ये है, तो इसका मतलब इसका प्रवाह कहाँ है, दक्षिण में है। अब देखिए स्टेटमेंट क्या था, मुहाना प्रवाह दक्षिणी गोलार्ध में है, तो यह हमारा स्टेटमेंट सही है। दूसरा है इसका मुहाना भूमध्य रेखा के निकट है, तो बिल्कुल इसका जो मुहाना है देखिए ये भूमध्य रेखा है और उसके निकट ही हम मान सकते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ कि स्टेटमेंट पहला और दूसरा सही है, तीसरा भी सही है, तो हमारे स्टेटमेंट तीनों के तीनों सही हो गए। तो यह जो था आपके लिए प्रमुख जानकारी थी। इसके बाद एक और सवाल, Israel फिलिस्तीन संघर्ष के बाद कुछ जगह और आती हैं जो चर्चा में है, हमें देखना है कि इनमें से कौन सा युग्म सही है। Eilat, Israel, Aqaba, Jordan, Muscat, Yemen और बेरूत और लेबनान। चलिए देखते हैं कितने युद्ध इसमें सुमेलित हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं एक तरफ से अकाबा से देखते हैं, इलाट अभी देखिए अकाबा और जॉर्डन। अब देखिए मस्कट हमें दिख गया ओमान में, जबकि हमने यहां पे देखा था मस्कट तो यमन में है, तो पहले ही हमें पता चल गया ये तो नहीं है। चलिए एक एक करके सारे देखते हैं, जो हमें दिखता जाएगा वही। इसके अलावा जॉर्डन में अकाबा हमें मिल गया, ये जॉर्डन है और उसी में अकाबा है, जॉर्डन और अकाबा ये हमारा सही मिल गया। बेरूत और लेबनान, चलिए देखते हैं बेरूत और लेबनान, बेरूत हमारा लेबनान में मिल गया, तो ये भी हमारा जो है युग्म सही है, तो बेरूत और लेबनान। अब एक बचता है इलाट और Israel, तो देखते हैं ये कहाँ पे है, जरा और करीब से देखें तो यह जो आप देख रहे हैं Israel का क्षेत्र है और Israel के क्षेत्र में गल्फ ऑफ अकाबा से लगा हुआ Israel का क्षेत्र है इलाट। तो गल्फ ऑफ अकाबा से लगा हुआ Israel का जो क्षेत्र है इलाट है और यह Israel में ही है, तो इसका मतलब हुआ कि यह युग्म भी सही है। तो गलत युग्म हमने शुरू में ही ढूंढ लिया था, मस्कट यमन नहीं है बल्कि मस्कट ओमान में है। तो इसमें तीन हमारे जो हो गए युग्म सही हो गए, तो हमारा सही जवाब क्या है, सी है। चलिए अब हम देखते हैं हमारा अगला सवाल। अगला सवाल है UPSC में आया हुआ है कि निम्नलिखित में से किनका इबोला विषाणु के प्रकोप के लिए हाल ही में समाचार पत्रों में बार बार उल्लेख हुआ है। अब आप सोचेंगे इबोला का उल्लेख कभी हुआ नहीं, दरअसल यह सवाल 2015 के UPSC में आया था, सेट ए में सत्रहवां सवाल था। तो इसी वजह से हम देख लेते हैं कि map of news on map हमारा जो प्रोग्राम है वह किस तरह से महत्वपूर्ण है। तो चलिए देखते हैं।
सीरिया और जॉर्डन, गिनी सिएरा लियोनन और लाइबेरिया और फिलीपींस और Papua New Guinea, Jamaica, Haiti और सूरीनाम। आपको बताना है कि इबोला विषाणु के प्रकोप किस क्षेत्र में थे। चलिए देखते हैं। खबरों खबरों में उस वक्त 2014 में, देखिए 2014 में सितंबर के आसपास खबर आनी शुरू हुई थी। इसका मतलब कि अगस्त और सितंबर के आसपास इबोला वायरस आ चुका था और 15 तक यह रहा है, फिर उसकी वैक्सीन आ गई थी। यह वह क्षेत्र है जहां पर इबोला वायरस का प्रकोप था। और इस क्षेत्र में देखिए कौन कौन से नाम आते हैं। लाइबेरिया आता है, इसके अलावा गिनी आता है और सिएरा लियोन आता है। तो अब देखिए गिनी, सिएरा लियोन और लाइबेरिया, यानी कि सही उत्तर क्या हो गया, बी हो गया। तो हमारा इस सवाल का उत्तर हो गया बी। और इसी के साथ में आज के सारे प्रश्न हमने कवर कर लिए हैं। तो इसी के साथ ही हमारा प्रोग्राम यहीं पर समाप्त होता है। जल्द ही मिलते हैं अगले एपिसोड में। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें और पढ़ते रहें। धन्यवाद।